हेलो बच्चों, welcome back to my channel maths wallah. एक बार फिर मैं आपको कुछ ऐसा बताने जा रहा हूँ जिसको आप तक, आप सबने अभी तक पढ़ा नहीं होगा, जिसके बारे में आप सभी को जानकारी तो होगी, लेकिन कैसे इसको आसान तरीक़ों से और कम से कम समय में निकाला जाएगा, आज आप इस वीडियो में सीखेंगे। इससे पहले आपने इसको कभी नहीं सीखा होगा। I hope आप इसको सीखेंगे और, और सभी को भी बताएंगे कि कैसे कम से कम समय में इसको निकाला जाएगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। तो चलिए आते हैं हम लोग सीधे अपने टॉपिक पर। आज हम लोग सीखने वाले हैं cube root, यानी कि घनमूल निकालना। सभी बच्चे घनमूल तो ऐसे निकालते हैं, गुणनखंड करके तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं और उसके बाद उसका आंसर लिखते हैं। जो बचता है उसको करड़ी में करते हैं, जो पेयर बन जाता है, जोड़ा बन जाता है, उसको बाहर लिख लेते हैं। लेकिन आज मैं आपको इससे भी आसान तरीका बताने जा रहा हूँ। आप इसको कैसे डायरेक्ट निकाल सकते हैं, आप आज इस वीडियो में सीखेंगे। ओके, तो लेट्स रेडी, चलिए देखते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हमको ये पता होना चाहिए कि वन से टेन तक का क्यूब क्या होता है। जब आपको वन से टेन तक का क्यूब पता होगा तब इसको आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए मैं लिख रहा हूँ, वन का क्यूब होता है वन ही रहेगा इसका क्यूब। टू का क्यूब क्या होगा एट, थ्री का क्यूब क्या होगा ट्वेंटी सेवन, फोर का क्यूब क्या होगा सिक्सटी फोर, फाइव का क्यूब क्या होगा वन ट्वेंटी फाइव, सिक्स का क्यूब क्या होगा टू हंड्रेड सिक्सटीन, सेवन का क्यूब क्या होगा थ्री फोर्टी थ्री, एट का क्यूब क्या होगा फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व, नाइन का क्यूब क्या होगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन और टेन का क्या होगा वन थाउजेंड। ठीक है, चलिए आप इसमें से देखिए कुछ आपको कुछ सेम टू सेम लग रहा है, कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको मैच कर रही हों, जो आपको लग रहा हो कि हाँ कुछ इसमें मैच कर रहा हो। चलिए ठीक है, मैं बताता हूँ, देखिए कैसे करना है। आप ये देख रहे हैं कि वन का जब क्यूब निकाला जा रहा है, यानी कि जो इसका यूनिट डिजिट है, यानी कि इकाई अंक जो है, उसका क्यूब निकालने के बाद वही अंक मिल रहा है हमें। और टू का जब निकाल रहे हैं तो क्या मिल रहा है, इकाई अंक यूनिट डिजिट एट मिल रहा है। थ्री का निकालने पे सेवन मिल रहा है, फोर का निकालने पे फिर फोर मिल रहा है यूनिट डिजिट इसका, फाइव का क्यूब निकालने पर फिर लास्ट में फाइव मिल रहा है, सिक्स का निकालने पे सिक्स मिल रहा है, सेवन का निकालने पे थ्री मिल रहा है, एट का निकालने पे क्या मिल रहा है टू मिल रहा है, नाइन का निकालने पे नाइन मिल रहा है और टेन यानी कि जीरो यूनिट डिजिट है लास्ट में, तो इसका भी यूनिट डिजिट क्या मिल रहा है जीरो।
तो डिफरेंस मतलब जो अलग चीज़ें हैं वो क्या है, इसमें पहले ये देख लेते हैं। जैसे मैं टू का निकाल रहा हूँ तो हमें क्या मिल रहा है, एट मिल रहा है। और थ्री का निकाल रहा हूँ तो क्या मिल रहा है, सेवन मिल रहा है। और सेवन का निकाल रहा हूँ तो थ्री मिल रहा है, और एट का निकाल रहा हूँ तो टू मिल रहा है। मतलब कि ये दोनों क्या हो गए, अपोजिट मिल रहे हैं हमको। क्या मिल रहे हैं, ये अपोजिट मिल रहे हैं, ठीक है। अब देखिए, चलिए देखिए अब क्या करना है हमको। जैसे क्यूब में क्या होता है कि तीन तीन का जोड़ा बनाया जाता है, cube root निकालने के लिए तीन तीन का जोड़ा बनाया जाता है, वैसे ही इसमें हमें क्वेश्चन में जो मिला है nine thousand two hundred sixty one, इसमें लास्ट का तीन अंक ले लेना है, तीन तीन का जोड़ा बना लेना है। उसके बाद जो ये पहला नंबर बचेगा, ये जो नंबर बचा हुआ है, हमें क्या करना है, देखना है कि इस नंबर के जस्ट पहले, जैसे ये नंबर नाइन है, इसके पहले ऐसा कौन सा नंबर आएगा जो परफेक्ट क्यूब बन रहा हो, किसी नंबर का परफेक्ट क्यूब बन रहा हो। तो नाइन के पहले क्या आता है, एट आता है। एट किसका परफेक्ट क्यूब बन रहा है, एट बन रहा है किसका परफेक्ट क्यूब, टू का। तो पहले हम लोग इसको क्या कर लेंगे, टू लिख लेंगे। अब जो ये तीन नंबर का हमने जोड़ा बनाया हुआ है, पेयर बनाया हुआ है, इसमें जो लास्ट वाला नंबर है यही नंबर हमको ले लेना है और ये नंबर को चेक करना है कि ये किसका परफेक्ट क्यूब है, ये किसका परफेक्ट क्यूब है। तो ये किसका परफेक्ट क्यूब है, ये वन का परफेक्ट क्यूब है। तो इसको हम लोग यहाँ लिख देंगे। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आपको मैं सेकंड वाला क्वेश्चन दे रहा हूँ सॉल्व करने के लिए, आप इसको ट्राई करिएगा और नहीं आएगा तो फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। और हाँ, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।